सिर्फ आधा चम्मच दूध में उबाल कर पी लो, आपको पूरी जिंदगी शुगर रोग, कोलेस्ट्रॉल, मोटापा, पेट से जुड़े रोग, कमर दर्द, घुटनों का दर्द, कंधे कमर में दर्द, जोड़ों का दर्द, आर्थराइटिस, अनिद्रा, कैल्शियम की कमी, हड्डियों की कमजोरी और दिल से जुड़ी कोई भी बीमारी नब्बे साल तक नहीं होगी। आज की वीडियो में हम आपको एक औषधि के बारे में बताएंगे जिसको आप घर पर इजीली बना सकते हैं और उसका सेवन कर सकते हैं। अगर आप इस औषधि का सेवन करेंगे तो आपको नब्बे साल तक कभी भी शुगर का रोग नहीं होगा, कोलेस्ट्रॉल आपका नहीं बढ़ेगा। अगर कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा तो आपको हार्ट ब्लॉकेज भी कभी नहीं आएगी और दोस्तों इससे आपका मोटापा भी कम हो जाएगा। पेट से जुड़े रोग अगर आपको रहते हैं, पेट में दर्द रहता है, कब्ज की समस्या है आपको, acidity की समस्या है, तो वो भी इससे ठीक हो जाएगी। और दोस्तों अगर आपको कैल्शियम की कमी है, यानी कैल्शियम की कमी के कारण आपकी हड्डियों में दर्द रहता है, घुटनों में दर्द रहता है या कहीं भी कंधे कमर में दर्द रहता है, तो आप इसको इस औषधि के सेवन से ठीक कर सकते हैं। अगर आपकी हड्डियां कमजोर है, हड्डियों को भी आप इससे मजबूत बना सकते हैं। आपको कैल्शियम की कमी नहीं होगी। अनिद्रा की बीमारी अगर आपको है, यानी नींद नहीं आती है, तब भी आप इस बीमारी में इसका सेवन कर सकते हैं और अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको दिल से जुड़ी कोई भी बीमारी है, यानी आपके हार्ट में ब्लॉकेज है या और कोई समस्या है आपको, वो भी प्रॉब्लम आपकी इस औषधि से ठीक हो जाएगी। जोड़ों में अगर आपको दर्द रहता है वो भी इससे ठीक हो जाएगा। और दोस्तों यदि आपके अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल है उसको भी आप सही करना चाहते हैं तब भी आप इस औषधि का सेवन कर सकते हैं। और भी इस औषधि से काफी फायदे मिलेंगे आपको, वो हम आपको बाद में बताएंगे। पहले हम आपको बता देते हैं कि वो औषधि क्या है। दोस्तों उस औषधि का नाम है हल्दी। हल्दी से आप अपने अनेक बीमारियों को सही कर सकते हैं। दोस्तों हल्दी एक प्रकार का वनस्पति है जो अदरक के परिवार से संबंध रखती है। इसका वैज्ञानिक नाम करकुमा लोंगा है। इसे हिंदी में हल्दी और इंग्लिश में टर्मरिक कहा जाता है। प्राकृतिक रूप से इसका रंग पीला होता है। कच्ची हल्दी बिल्कुल अदरक की तरह दिखाई देती है। वहीं हल्दी के पाउडर को भोजन में एक मसाले की तरह इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों अगर हम अपने भोजन में हल्दी ना इस्तेमाल करें तो वो सब्जी वगैरह का रंग भी बिल्कुल फीका लगता है। हल्दी से उसमें कलर इतना ब्यूटीफुल आता है कि देखकर ही खाने का मन करता है। इसके अलावा इसमें औषधीय गुण भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। स्वास्थ्य के लिहाज से इससे कई फायदे मिलते हैं। दोस्तों हल्दी के खास गुणों से हर कोई परिचित है। भारतीय खाने की हल्दी के बिना कल्पना भी नहीं की जा सकती। हल्दी का उपयोग आप PachanTantar को सुधार करने में कर सकते हैं। अगर कहीं भी बॉडी में सूजन आ गई है तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इसका प्रयोग आज से नहीं बल्कि हजारों सालों से ये प्रयोग में लाई जा रही है। औषधीय गुणों से भरपूर होने के कारण औषधियाँ बनाने में भी इसका प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों, कैंसर रोग से लड़ने के लिए भी इसमें तत्व पाए जाते हैं। करक्यूमिनोइड्स और वोलाटाइल इसमें तत्व पाए जाते हैं जो कैंसर से लड़ने के लिए हमारी मदद करते हैं। और दोस्तों, इसका प्रयोग सबसे ज्यादा सर्दी में किया जाता है। सर्दी में तो ये बहुत ही लाभकारी है। गर्मियों में भी हमें इससे काफी फायदे मिलते हैं, लेकिन इसकी मात्रा थोड़ी कम रखें सर्दियों की अपेक्षा। और दोस्तों, जहां तक हो आप कच्ची हल्दी का प्रयोग करें। कच्ची हल्दी हल्दी पाउडर की तुलना में बहुत ज्यादा औषधीय गुणों से भरपूर होती है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि कच्ची हल्दी के इस्तेमाल के दौरान निकलने वाला रंग हल्दी पाउडर की तुलना में काफी ज्यादा गाढ़ा और पक्का होता है। कच्ची हल्दी अदरक की तरह ही दिखाई देती है। दोस्तों, वैसे तो इसका प्रयोग आप जूस में डालकर कर सकते हैं, दूध में उबाल कर कर सकते हैं, या फिर कोई भी व्यंजन बनाते हैं आप घर में, चावल बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं, अचार बनाते हैं, चटनी बनाते हैं या कोई सूप बनाते हैं, तब इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में हम इसका इस्तेमाल दूध के साथ करेंगे। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कैसे इसकी एक औषधि बनानी है। दोस्तों, औषधि बनाने के लिए आपको चाहिए एक गिलास दूध। एक गिलास दूध को आप उबलने के लिए रख दें। अब इसमें दोस्तों आपने क्या करना है, आधा चम्मच हल्दी का डाल लेना है। अगर आपके पास कच्ची हल्दी है तो वो बेहतर रहेगी। अगर कच्ची हल्दी नहीं है तो हम जो घर में यूज करते हैं सब्जी बनाने में, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से आपने आधा चम्मच हल्दी का ले लेना है। अब दोस्तों, इसको और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए और शक्तिशाली बनाने के लिए आपने क्या करना है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा ले लेना है। या तो इसको कद्दूकस कर ले या फिर कूट ले इसको, या फिर ऐसे भी आप इसको दूध में डाल सकते हैं। और अब आपने दो से तीन उबाल देने हैं इस दूध को। और उबलने के बाद दोस्तों, इसमें जो हल्दी और अदरक का अर्क है वो अच्छे से आ जाएगा। अब दोस्तों, इसको छान लें और छानने के बाद इसको पी लें। अब आपको बताते हैं कि आपने इसका सेवन कैसे करना है और कब करना है और इससे क्या-क्या आपको फायदे मिलेंगे। दोस्तों, आपने इसका सेवन रात को सोते वक्त करना है, यानी जैसे ही आप सोने के लिए जाएं तब आपने इसका प्रयोग करना है और इस दूध को पीकर आपने मुंह ढककर सो जाना है, तो आपको बहुत ही बेहतरीन फायदे मिलेंगे। और दोस्तों, इसके बाद आपने एक घंटे तक उठना नहीं है और आपने पानी वगैरह भी कुछ नहीं लेना है एक घंटे तक। उसके बाद आप उठ सकते हैं या पानी ले सकते हैं या फिर ना उठे तब भी बेहतर रहेगा। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि आपको इससे क्या-क्या फायदे मिलेंगे। सबसे पहले ये आपका शुगर कंट्रोल करेगा। अगर आपको Diabetes है यानी शुगर है, मधुमेह है, तब आप इसका इस्तेमाल करें। हल्दी का सेवन मधुमेह के जोखिम को कम कर देता है। दरअसल एक शोध में प्री डायबिटिक आबादी पर नौ महीने तक करक्यूमिन यानी हल्दी का महत्वपूर्ण घटक है करक्यूमिन, इसका उपयोग लाभकारी साबित हुआ। इसका उपयोग Diabetes के जोखिम को कम करता है। इसके अलावा दोस्तों, करक्यूमिन का एंटी डायबिटिक गुण मधुमेह में होने वाली किसी प्रकार की जटिलता के जोखिम को भी कम करने में सहायक होता है। ऐसे में दोस्तों, आपको हल्दी का सेवन जरूर करना चाहिए। आपने हल्दी का दूध बना लेना है इस तरीके से और इसका आप सेवन करें। दोस्तों, इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है। दोस्तों, अगर आपका शरीर स्वस्थ है, उसके लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता का सही होना बहुत ही जरूरी है। यहाँ पर हम आपको बता दें कि आप हल्दी की मदद से अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को इम्प्रूव कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। दरअसल हल्दी का महत्वपूर्ण घटक करक्यूमिन एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होने के साथ साथ ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। ये इम्यून सेल्स की कार्य प्रणाली को बेहतर करने में काफी मदद करता है, जिसके कारण शरीर कई बीमारियों से बचा रहता है, जैसे कि एलर्जी हो गई, अस्थमा हो गया, मधुमेह और हृदय रोग, इन सारों में ये काम करती है। दोस्तों, कैंसर के रोग में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ अध्ययनों से ये बात सामने आई है कि करक्यूमिन ट्यूमर सेल्स को कम करने या उसके प्रसार को रोकने में काफी मददगार है। दोस्तों, इसमें एंटी कैंसर गुण पाए जाते हैं जो प्रोस्टेट, ब्रेस्ट कैंसर और लंग्स कैंसर के जोखिम को कम कर देता है। ध्यान रहे दोस्तों, जिन व्यक्ति को कैंसर है वो पहले अपने डॉक्टर से जरूर संपर्क कर लें। दोस्तों, यदि आप अपने मोटापे को कम करना चाहते हैं, वजन को कम करना चाहते हैं, स्लिम ड्रीम दिखना चाहते हैं, तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। सही वक्त पर अगर बढ़ते वजन पर ध्यान ना दिया जाए तो मोटापे की समस्या बढ़ती जाती है। इतनी हो जाती है ये समस्या कि इस पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है। यहाँ पर आप हल्दी वाले दूध का प्रयोग कर सकते हैं। ऐसा करने से दोस्तों आपका जो वजन है वो तेजी से कम होने लगेगा और आप स्लिम डिम दिखने लगेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों आप व्यायाम भी जरूर करें और डाइट में बदलाव जरूर करें, तब आपको बेहद फायदे मिलेंगे। दोस्तों, हृदय के लिए ये काफी फायदेमंद है। हल्दी का उपयोग हृदय को स्वस्थ रखने में आप कर सकते हैं। हल्दी का सबसे महत्वपूर्ण घटक करक्यूमिन में कार्डियो प्रोटेक्टिव गुण मौजूद होते हैं, जिस कारण इसके उपयोग से हृदय रोग यानी दिल से जुड़े रोग के जोखिम से बचा जा सकता है। ये बात जानवरों और मनुष्यों पर किए गए कई अध्ययनों में सामने आई है। इसके साथ ही एक स्टडी में ये भी पाया गया कि बाईपास सर्जरी के मरीजों में करक्यूमिन के सेवन से दिल के रोगों का खतरा कम हो जाता है। ऐसे में हल्दी का सेवन हृदय को स्वस्थ रखने में मदद करता है। और दोस्तों, पाचन के लिए भी हल्दी का आप उपयोग कर सकते हैं अपने पाचन को बेहतर बनाने के लिए। जिन लोगों को कब्ज है, acidity है, अपच है, वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। और दोस्तों, अल्जाइमर जैसी बीमारी में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। अल्जाइमर में व्यक्ति धीरे धीरे अपनी याददाश्त खोने लगता है, उसे याद ही नहीं रहता, यहाँ तक कि सांस लेना भी वो भूल जाता है, अपने बारे में भूल जाता है, अपने रिश्तेदारों के बारे में या किसी को भी वो याद नहीं रख पाता। ऐसे में अल्जाइमर के जोखिम को कम करने के लिए आप हल्दी का सेवन करें।
दूध में आप हल्दी पकाएं, अदरक डालें साथ में, और साथ में दोस्तों इसके मिश्री भी डाल सकते हैं इसको मीठा करने के लिए। इसका सेवन करें। अगर आप इस तरह से इसका सेवन करते हैं तो अल्जाइमर जैसी घातक बीमारी से भी आप छुटकारा पा सकते हैं। और दोस्तों जिन लोगों को चिंता रहती है, स्ट्रेस रहता है, डिप्रेशन में है वो वो भी हल्दी का उपयोग कर सकते हैं। इससे उनको चिंता और डिप्रेशन को कम करने में काफी मदद मिलेगी। और दोस्तों जोड़ों में अगर दर्द है, आपके कंधे, कमर, कलाई कहीं भी दर्द है, बॉडी में पेन है, अर्थराइटिस है आपको, तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको कहीं पर चोट लग गई है तब भी आप हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। वहां पर आपने ऐसा करना है कि तेल में आपने हल्दी पका लेनी है, थोड़ी सी हल्दी, वो थोड़ी सी गर्म हो तभी आपने उस चोट पर लगा लेना है। इससे बेहतर फायदे मिलेंगे आपको। गठिया के रोग में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका सेवन कर सकते हैं और अपनी गठिया के दर्द को आप दूर भगा सकते हैं, इससे छुटकारा पा सकते हैं। जिन लोगों को खांसी रहती है, बलगम बनी रहती है उनके अंदर, वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उन्हें भी काफी फायदा मिलेगा इससे। और दोस्तों सोराइसिस में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। जिन लड़के लड़कियों को कील मुहासे ज्यादा निकलते हैं वो भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों बालों के लिए भी हल्दी बहुत ही उपयोगी है। डैंड्रफ की परेशानी के लिए हल्दी के साथ आप नारियल तेल का उपयोग करें, जो एंटी फंगल एजेंट की तरह काम करेगा और जिससे आपका डैंड्रफ और सिर में जो खुजली होती है उसकी समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों हल्दी एक ऐसी चीज है जो आपकी अनेक बीमारियों को दूर करेगी। इससे और भी काफी बीमारियों में आपको फायदा मिलेगा अगर आप इसका सेवन करते हैं। दोस्तों अगर आपको ये सारी बीमारियां हैं, शुगर है, बैड कोलेस्ट्रॉल है, हार्ट ब्लॉकेज है, मोटापा है, पेट से जुड़े रोग है, अल्जाइमर है, बालों की समस्या है, कैल्शियम की कमी है आपके अंदर, जोड़ों का दर्द रहता है आपको, घुटनों में दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है, हड्डियों में आपकी कमजोरी है, दिल के रोग हैं आपको, सांस लेने में कोई दिक्कत है, तब आप हल्दी के दूध का प्रयोग करें। इससे आपकी ये सारी की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और आपको बेहद फायदे मिलेंगे। यही नहीं दोस्तों, आपको और भी बहुत सारी बीमारियों में इससे फायदे मिलेंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर जरूर करना हमारी वीडियो को, और साथ में हमारे चैनल को भी Subscribe करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकन है उसे भी दबा देना ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों।